Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, वैसे तो हम ऑटोमोटिव engine को अलग अलग टाइप पे कैटेगराइज कर सकते हैं, जैसे कि engine कितने CC का है, engine के एक सिलेंडर में दो वाल्व है या फिर चार वाल्व है, engine में एक स्पार्क प्लग है या फिर दो स्पार्क प्लग है, सिंगल ओवरहेड कैमशाफ्ट engine या फिर डबल ओवरहेड कैमशाफ्ट है, एयर कूल्ड है, ऑयल कूल्ड या फिर liquid cooled engine है। और इस तरह से चालीस अलग अलग टाइप के engine के ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको motorcycle यानी कि bike के engine को, engine के सिलेंडर के अरेंजमेंट और engine में कितना सिलेंडर दिया गया उसके according types of motorcycle engine के बारे में बताऊंगा। I am sure आज की इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा, तो वीडियो को पूरा देखें। साथ ही आपके bike में किस टाइप का engine है ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहला जो टाइप है वो है single cylinder engine. सबसे ज्यादा कॉमन है, सबसे कम पैसा इसी तरह के engine को बनाने में खर्च होता है, लेस कॉम्प्लेक्स ये engine होता है और आज के टाइम पे मैक्सिमम टू व्हीलर्स में आपको यही single cylinder engine देखने को मिलता है। डिजाइन की बात करें, देखिए डिजाइन बहुत ही सिंपल होता है। एक सिलेंडर ब्लॉक होता है, इसके ऊपर में एक सिलेंडर हेड होता है, आप यहाँ पे देख रहे हो। उसके साथ ही जो सिलेंडर ब्लॉक है उसमें सिर्फ एक, आप देख रहे हो यहाँ पे एक सिलेंडर ही होता है, इसलिए हम लोग इसे single cylinder engine कहते हैं। साथ ही यहाँ पे एक पिस्टन क्रैंकशाफ्ट असेंबली का अरेंजमेंट होता है। अब देखिए पिस्टन जो है वो इस तरह का जो सिलेंडर है इसके अंदर में इसका अप डाउन मूवमेंट होता है और इस तरह से जो हमारा engine है वो power को प्रोड्यूस करता है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि आज के टाइम पे कम CC की बात कर लो आप तो 100 125 CC चाहे ग्लैमर हो, साइन हो, स्प्लेंडर हो, पैशन प्रो हो, सब में यही engine होता है सिंगल सिलेंडर। हाई CC में चले जाए हम लोग ktm 390 ड्यूक या फिर डोमिनार 400, सब में single cylinder engine ही होता है। इसमें हम लोग को बेहतर माइलेज तो मिल जाता है, साथ ही मेंटेनेंस का कॉस्ट भी बहुत ही कम होता है, पार्ट्स का दाम भी बाकी के टाइप के engine जिसके बारे में आपको आगे बताऊंगा उससे कम होता है। प्रॉब्लम बस इतना है single cylinder engine के साथ कि अगर हम लोग single cylinder engine arrangement को ज्यादा CC 600, 800, 1000 CC के जो हमारा bike है वहां पे उस तरह के engine में माउंट करे तो क्या होगा, वाइब्रेशन का प्रॉब्लम होगा, engine स्मूथली रन नहीं करेगा। इसी कमी को दूर करने के लिए सेकंड टाइप का engine जो है वो सामने आया है, जो कि है पैरेलल ट्विन engine. वैसे फ्रेंड्स engine के CC का क्या मतलब होता है अगर आप ये जानना चाहते हो तो लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। पैरेलल ट्विन engine में भी एक ही सिंगल सिलेंडर ब्लॉक होता है, साथ ही एक ही सिलेंडर हेड भी होता है, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस ये है कि यहाँ पे दो सिलेंडर होते हैं, दो सिलेंडर एक ही सिलेंडर ब्लॉक में अगल बगल लगे हुए होते हैं, इसलिए हम लोग कई बार इसे इनलाइन engine भी कहते हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा कि चूंकि दो सिलेंडर होते हैं तो दो पिस्टन भी हो जाता है, लेकिन यहाँ पे दो सिलेंडर होने के बावजूद इस तरह का जो हमारा पैरेलल ट्विन engine है उसका जो डिजाइन है वो बहुत ज्यादा कॉम्पैक्ट होता है, जिसके वजह से हम लोग को हाई speed में बेहतर स्मूथ engine रनिंग देखने को मिल जाता है। साथ ही जो power है वो single cylinder engine के मुकाबले यहाँ पे ज्यादा प्रोड्यूस होता है और साथ ही जो हमारा टॉप speed है वो भी बेहतर हो जाता है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि एंट्री लेवल स्पोर्ट्स bike जैसे कि Yamaha R3, Kawasaki Ninja 300, साथ ही लार्ज कैपेसिटी के क्रूजर्स Triumph थंडरबर्ड, साथ ही मिड कैपेसिटी एडवेंचर bike जैसे कि BMW F850 GS, KTM 790 Duke, इन सब में पैरेलल ट्विन engine का ही यूज किया जाता है।
नेक्स्ट है इनलाइन ट्रिपल engine, और इस तरह के engine में भी एक ही सिलेंडर ब्लॉक होता है, लेकिन यहाँ पे तीन सिलेंडर होते हैं, अगल बगल तीन सिलेंडर लगे हुए होते हैं, इसलिए हम लोग इसे इनलाइन ट्रिपल engine कहते हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा कि चूंकि यहाँ पे तीन सिलेंडर और पिस्टन का अरेंजमेंट होता है, इसलिए जो हमारे इनलाइन ट्रिपल engine होते हैं वो single cylinder engine और पैरेलल ट्विन engine के मुकाबले ज्यादा बल्कि होते हैं, साइज में थोड़ा बड़े होते हैं, साथ ही इनका जो डिजाइन है वो भी कॉम्प्लेक्स होता है। लेकिन यहाँ पे हमें ज्यादा बेहतर power और ज्यादा बेहतर टॉप speed मिल जाता है। लेकिन जो हमारा इनलाइन ट्रिपल engine है वहां पर प्रॉब्लम यह है कि चूंकि यहाँ पे ऑड नंबर ऑफ cylinders है, तीन सिलेंडर है, इस वजह से क्या होता है कि एंड टू एंड वाइब्रेशन ज्यादा होता है। मैं आसान लफ्जों में कहूं तो जब एक सिलेंडर का पिस्टन टॉप में होता है तो उसी वक्त जो तीसरा सिलेंडर है उसका पिस्टन बॉटम में होता है, जिस वजह से हाई speed में आपको ज्यादा वाइब्रेशन इस तरह के engine से देखने को मिल जाता है। वैसे आपको inline triple engine Triumph Street Triple साथ ही एमवी एगस्टा 800 इन बाइक्स में देखने को मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में जस्ट आपको अलग-अलग टाइप के motorcycle engine का ओवरव्यू बता रहा हूं। वैसे आप इन इंजन के बारे में अगर डिटेल में जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। चौथे टाइप का जो engine है वो है इनलाइन फोर engine. इस तरह के engine में एक ही सिलेंडर ब्लॉक के अंदर में चार सिलेंडर का अरेंजमेंट होता है, चारों सिलेंडर इनलाइन यानी कि अगल बगल लगे हुए होते हैं, और चूंकि यहाँ पे even number of cylinder piston का अरेंजमेंट होता है यानी कि चार सिलेंडर और चार पिस्टन होते हैं, इस वजह से जो हमारा इनलाइन फोर engine है वहां पे पिस्टन के मूवमेंट को बैलेंस आउट करना ज्यादा आसान हो जाता है। और भले ही इनलाइन फोर engine बड़ा होता है, कॉम्प्लेक्स होता है, फिर भी bike में जितने भी टाइप के engine आते हैं उनमें one of the smoothest engine ये इनलाइन फोर इंजन ही होते हैं। यहां पे हम अपने bike को हाई speed में बिना engine के किसी भी पार्ट को हार्म किए हुए आसानी से चला पाते हैं। बेहतर torque और बेहतर power आउटपुट भी हमें इनलाइन फोर engine से देखने को मिल जाता है। साथ ही power टू वेट रेशियो भी बाकी के engine के मुकाबले इस तरह का engine का बेहतर हो पाता है। आपको Benelli 600i, Kawasaki Z900, Honda CBR 1000RR में इनलाइन फोर engine देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट है वी ट्विन engine. इस तरह के engine में दो सिलेंडर वी शेप में अरेंज होते हैं। यहाँ पे दो अलग-अलग सिलेंडर ब्लॉक भी होता है, दो अलग-अलग सिलेंडर हेड भी होता है, लेकिन जो क्रैंक शाफ्ट होता है वो जस्ट एक होता है वी ट्विन engine में। मैं आपको बता दूं कि जो वी ट्विन engine का डिजाइन, मैन्युफैक्चरिंग, मेंटेनेंस, सर्विसिंग सब कुछ बाकी के टाइप के engine के मुकाबले ज्यादा मुश्किल होता है। और जो अलग-अलग कंपनी होती है जो कि वी ट्विन engine अपने bike में देती है, तो जो सिलेंडर हेड है उसके बीच का जो एंगल है वो अलग-अलग यूज करती है। जैसे कि हार्ले डेविडसन कंपनी दो सिलेंडर हेड के बीच में 45 डिग्री का वी एंगल यूज करती है, जिसके वजह से हार्ले डेविडसन bike में कम आरपीएम पे बेहतर torque देखने को मिल जाता है। साथ ही ducati अपने वी ट्विन engine में दो सिलेंडर हेड के बीच में 90 डिग्री का वी एंगल यूज करती है, जिसके वजह से एक सिलेंडर ऑलमोस्ट हॉरिजॉन्टल हो जाता है, दूसरा सिलेंडर ऑलमोस्ट वर्टिकल हो जाता है। इसे हम लोग एल ट्विन इंजन भी कहते हैं। अब जो हमारा वी ट्विन इंजन है वहां पे हमें बेहतर यानी कि कम आरपीएम पे बेहतर torque तो देखने को मिल जाता है, हाई speed भी बेहतर होता है, लेकिन सबसे कम स्मूथेस्ट इंजन यही वी ट्विन इंजन होता है। सबसे ज्यादा वाइब्रेशन इसी तरह के इंजन में होता है। हालांकि आज के टाइम पे वी ट्विन इंजन में जो हमारा बैलेंसिंग शाफ्ट होता है उसे यूज किया जाता है, तो वाइब्रेशन बहुत ही कम हो गया है। नेक्स्ट है V four engine. V four engine के कंस्ट्रक्शन को आसान लफ्जों में समझना हो तो जब हम लोग दो वी ट्विन इंजन के अरेंजमेंट को आपस में जोड़ देंगे तो फिर हमारा जो वी फोर इंजन का डिजाइन है वो कुछ उस तरह से ही होता है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि चूंकि वी फोर इंजन का डिजाइन कुछ इस तरह से होता है कि हमें यहाँ पे इनलाइन फोर cylinder engine का जो स्मूथनेस है वो मिल जाता है, साथ ही जो वी ट्विन इंजन का लो आरपीएम पे बेहतर torque है वो भी इस कंस्ट्रक्शन के वजह से हमें आसानी से अचीव हो जाता है। हालांकि जो वी फोर इंजन होते हैं वो सबसे ज्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं, सबसे ज्यादा जो डिफिकल्टी मेंटेनेंस वगैरह में वी फोर इंजन में ही देखने को मिलता है। लेकिन यहां पे भी आपको जो टॉप speed है वो बाकी के इंजन के मुकाबले बहुत ही ज्यादा मिल जाएगा। Aprilia R S V four eleven hundred, Ducati Panigale V four, इन बाइक्स में वी फोर इंजन को दिया जाता है। तो फ्रेंड्स ये था इंजन के सिलेंडर के अरेंजमेंट और नंबर ऑफ सिलेंडर के हिसाब से motorcycle के इंजन। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.